neet scam के बारे में तो आप सभी ने सुना होगा, है ना। काफ़ी ज़्यादा मार्केट में जो है neet scam और यूजीसी नेट का एग्ज़ाम जो कैंसिल हुआ है और nta के ऊपर काफ़ी ज़्यादा एलिगेशंस जो लगाई गई है, वो सारी चीज़ों के बारे में आप लोग अवेयर होंगे। तो उसी के चलते क्या हो रहा है ना कि आखिरकार एग्ज़ाम्स में ना काफ़ी ज़्यादा करप्शन, काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी गलत हो रही है जिनको एड्रेस करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये एक काफ़ी ज़्यादा एक अच्छा इनिशिएटिव हमारी गवर्नमेंट के द्वारा लिया गया है, जिसमें वो कोशिश कर रहे हैं कि भाई जो हमारा एग्ज़ाम का प्रोसेस है उसमें जो है चेंजेस लाए जाए, उसमें जो है reforms लाए जाए। तो ये आप देखोगे कि यहाँ पर आपको क्या लगता है कि आपके क्या सजेशंस होने चाहिए कि इस तरीके से चीज़ें होगी तो जो है एग्ज़ाम्स अच्छे से कंडक्ट करवा जा पाएंगे। तो आपके जो रिफ-, आपके जो सजेशंस है, सरकार आपको मौका दे रहा है कि आप अपने सजेशन जो है शेयर कर सकते हैं। सो ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि देखो हम, हम ही बेटर तरीके से जो ग्राउंड लेवल पर काम कर पा रहे हैं उन्हीं को पता है कि बच्चों को क्या प्रॉब्लम फेस होती है, बच्चे खुद क्या प्रॉब्लम फेस करते हैं, क्या क्या इश्यूज उनको आए हैं, क्योंकि आप सब लोग ही एग्जाम देकर आए हैं। तो आप सबके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा मौका है कि फ्यूचर में ऐसा किसी और के साथ ना हो और फ्यूचर में आने वाले एग्जाम्स जो कि आप देने वाले हो वहाँ पर आपको ये चीज़ ना फेस करनी पड़े। तो इसलिए यहाँ पर आप अपने सजेशन जो है दे सकते हैं। तो आपको जो है innovate India dot my government dot in पर आप जाएंगे तो वहाँ पर आपको ऐसा पेज दिखाई देगा, तो उसमें आप क्या कर सकते हैं, अपने सजेशन दे सकते हैं। तो हमारी Government of India ने आपको पता है ट्वेंटी सेकेंड जनवरी को एक हाई लेवल कमेटी भी बनाई थी, किसके चेयरमैनशिप के अंदर, जो हमारे फॉर्मर चेयरमैन रह चुके हैं इसरो के डॉक्टर के राधाकृष्णन, ठीक है, और जो chairman board of governors IIT Kanpur और बहुत सारे मेंबर्स हैं गवर्नमेंट के जिन्होंने, जिनके द्वारा हाई लेवल ऑफ कमेटी बनाई गई है। वो क्या काम कर रहे हैं कि वो जो है काम कर रहे हैं कि एग्जामिनेशन प्रोसेस को कैसे जो है ट्रांसपेरेंट बनाया जाए, कैसे जो है एकदम बिल्कुल, अ, ऐसा बनाया जाए जो कि एकदम फेयर हो। तो उसके लिए वो लोग जो है अभी, अ, सजेशंस मांग रहे हैं, views मांग रहे हैं, आइडियाज़ मांग रहे हैं अलग-अलग लोगों से, स्पेशली students और parents से आइडियाज़ मांग रहे हैं कि आपके अकॉर्डिंगली क्या चीज़ें जो है बदलाव, क्या, क्या चीज़ें जिनमें जो है बदलाव होने चाहिए। तो आप अपने सजेशन जो है सबमिट करने के लिए यहाँ पर इस वेबसाइट पे जा सकते हैं। सत्ताईस जून से आप अपने सबमिशन जो है स्टार्ट हो गई है, सेवन्थ जुलाई तक आपके पास मौका अपने सजेशन देने का। तो आप यहाँ पर क्या करेंगे, आप अपने सजेशंस को यहाँ पर जाके क्लिक here to submit, यहाँ पर आप जब क्लिक here to submit करेंगे तो आपका जो है पूरा गवर्नमेंट का ही पोर्टल है, यहाँ पर गवर्नमेंट का पोर्टल जो है खुल जाएगा। और उसके बाद जो है गवर्नमेंट का पोर्टल खुलने के बाद आप जो है लॉगिन आईडी अपना लॉगिन कर लेंगे, आप सभी को पता है कैसे लॉगिन करते हैं। और उसके बाद आपका जो भी सबमिशन है उसको जो है लिख कर आप जो है सबमिट कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा, जो भी सारी आपकी जो भी सारी, अ, सजेशंस है, व्यू पॉइंट है, सरकार उनको जो है अपने इस प्रोसेस में लेकर आएगा और मे बी आपका जो आपका जो सजेशन है वो फ्यूचर में हमारे एग्जामिनेशन के प्रोसेस को बहुत ज़्यादा ट्रांसपेरेंट बना पाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप अपने ईमेल या मोबाइल से जो है लॉगिन कर सकते हैं। ओटीपी आएगा आपके पास, अगर आप ईमेल डाल रहे हैं या मोबाइल नंबर डाल रहे हैं, उस ओटीपी को डाल के यहाँ पर आप लॉगिन कर लीजिए, या फिर ईमेल और पासवर्ड आप डाल दीजिए उसका, तो उससे भी जो है आप लॉगिन कर सकते हैं। और उसको लॉगिन करने के बाद जो है पूरा एक फॉर्म टाइप आएगा, छोटा सा ही फॉर्म है, आप उसको फॉर्म फिल करके जो है भेज दीजिए, तो वो nta के पास जो है पहुंच जाएगा। ये जो पूरी कमेटी बनाई है उनके पास जो है पहुंच जाएगा और बेहतर तरीके से जो डिसीजंस लिए जाएंगे। सो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी है। सो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास जो है इसको शेयर करिए और अपने फ्रेंड्स, अपने parents सबको भेजिए, because suggestions देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। Till then all of you take care, tata, bye bye.